दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। दोस्तों, बेस मेटल हो, फेरस मेटल हो या नॉन फेरस मेटल, हम लगातार आपको अपडेट देते हैं, देश दुनिया की खबर से आपको रूबरू कराते हैं। एक महत्वपूर्ण खबर निकल के आ रही है कि स्टील के दामों के अंदर गिरावट होने की संभावना बन गई है, जिसका एक पूर्वानुमान अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसी ने दिया है। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों, आईसीआरए एक महत्वपूर्ण इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी है, उसने साल 2024 फाइनेंशियल ईयर के लिए बेसलाइन स्टील में अपना जो एस्टिमेशन दिया था उसमें अब संशोधन कर दिया है। पहले इस सेम एजेंसी ने लगभग 1 से 2% सालाना ग्रोथ की बात की थी स्टील के प्राइसेज में, लेकिन अब उसने अपने पूर्व अनुमानों को संशोधित किया है, यानी रीएडजस्ट किया है, और अब एचआरसी यानी हॉट रॉल्ड कॉयल की कीमतों में साल दर दस साल दर साल चार से पाँच प्रतिशत गिरावट की उम्मीद की जा रही है। वित्त वर्ष 2024 की शुरुआत से स्टील की कीमतों में जारी गिरावट को ध्यान में रखते हुए नीचे की ओर ये संशोधन किया गया है। केवल मौजूदा तिमाही में घरेलू एचआरसी की कीमतों में 3.8% की महत्वपूर्ण गिरावट आई है और इस गिरावट को कई का, इसके लिए फैक्टर्स के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि चीन से घटता हुआ निर्यात का है। गौरतलब है कि चीन पूरे विश्व का लगभग 50% स्टील का निर्माण करता है और उसका प्रोड्यूसर है। आईसीआरए द्वारा थर्सडे को जो एक, एक अध्ययन जारी किया है, उसके अनुसार घरेलू बाजारों में चीनी इस्पात के निर्यात में गिरावट का प्रभाव पर उस पर हाईलाइट किया गया है। चीन के निर्यात में कमी की एक और महत्वपूर्ण प्रभाव हो गया है, जिससे घरेलू बाजार में स्टील की कीमतों में गिरावट आई है। नतीजन स्टील की कीमतों में मामूली लाभ की जो पिछली उम्मीद थी वो अब निराशा में बदलती जा रही है। गौरतलब है कि हमने आपको स्टील की प्राइसेस के अंदर तेजी या मंदी का विशेष विश्लेषण हमेशा अग्रिम दिया है। आपको याद होगा हमारा जो पिछला अनुमान, जब हमने स्टील की प्राइसों में तेजी की बात कही थी, उसमें शानदार तेजी आई थी, जबकि पूरे ग्लोबल मार्केट के अंदर स्टील के अंदर मंदी की बात की जा रही थी। दोस्तों, हम साल में आपको जब स्टील के लगभग 12 से 15 म्यू आते हैं तेजी के या मंदी के, उसमें लगभग 80% से अधिक स्टील के जो मूव हैं तेजी या मंदी के, वो सटीक रूप से आपको पकड़ के देते हैं। आप इतिहास इसका गवाह है। यदि आप स्टील या बेस मेटल या नॉन फेरस या नॉन फेरस के आप व्यापारी हैं, मिलर्स हैं, प्लांट होल्डर्स हैं, तो उसके विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क कर सकते हैं। अब हम स्टील की आज के भाव, ताज़ा भाव आपको अपडेट कर रहे हैं।
दोस्तों, आज 26 मई सन 2023, आज शुरुआती घंटों का व्यापार के अनुसार इनगट और ओल्ड स्क्रैप और मेल्टिंग स्क्रैप में अंदर कोई बड़ी परिवर्तन नहीं बताया जा रहा है और फ्लैट से भाव नज़र आ रहे हैं। इनगट के भाव सैंतालीस हज़ार छः सौ हैं, ओल्ड स्क्रैप के सैंतीस एक सौ और मेल्टिंग के चालीस हज़ार एक सौ के भाव हैं। अभी लगभग 11 बजे मंडी गोविंदगढ़ के अंदर कोई परिवर्तन नहीं है, जबकि भावनगर के अंदर एम एस इनगट के भाव छियालीस हज़ार एक सौ बताए जा रहे हैं। इसमें दो सौ रुपये की गिरावट है और भिवाड़ी के अंदर छियालीस हज़ार पाँच सौ के भाव हैं, यहाँ तीन सौ रुपये की गिरावट है। गोवा, जम्मू, मुजफ्फरनगर, रायपुर आदि में कोई परिवर्तन नहीं है और पिग आयरन की प्राइस जालंधर के अंदर सौ रुपये टूट गए हैं, वो पैंतालीस नौ सौ के भाव हैं। बटाला बटाला के अंदर भी पैंतालीस हज़ार सात सौ, यहाँ भी सौ रुपये की गिरावट है। पुराने लोहे के अंदर कोई विशेष परिवर्तन नहीं है, विशेषकर भावनगर के अंदर अड़तीस हज़ार पाँच सौ, यहाँ दो सौ रुपये की गिरावट बताई जा रही है। बाकी रायपुर, दिल्ली, जालना, इंदौर, वहाँ पर अभी कोई परिवर्तन की सूचना नहीं मिल रही है। दोस्तों, हम आपको लगातार अपडेट करेंगे और जहां तक एक दिल्ली स्पॉट मार्केट की भाव है, वहां पे कॉपर के भाव सुपर डी सात सौ अड़सठ रुपये है, यहाँ छः रुपये की तेज़ी है और कॉपर केबल स्क्रैप सात सौ बयालीस हुए, यहाँ पे छः रुपये की तेज़ी दर्ज हो रही है। कॉपर आर्मेचर प्लांट के सात सौ बत्तीस, यहाँ भी छः रुपये की तेज़ी है और कॉपर आर्मेचर छः सौ सत्तर, यहाँ भी छः छः रुपये की तेज़ी है। कॉपर एनजी रॉड सात सौ बासठ और सीसी रॉड सात सौ पिचासी और सीसीआर सात सात सौ अठहत्तर रुपये, यहाँ से पाँच से छः रुपये की तेज़ी है। एल्युमिनियम के अंदर कोई परिवर्तन नहीं है। एल्युमिनियम पुर्जा छः सौ एक सौ बासठ है और एल्युमिनियम इनगट दो सौ तेरह के भाव हैं। दोस्तों, अभी बेस मेटल के अंदर कोई बड़ा परिवर्तन नजर नहीं आया है। अभी शुरुआती घंटों में हम आपको लगातार अपडेट देते रहेंगे। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। All the very best, good luck, happy trade.